हे गाइस, मैं हूं mjeet kaur. कैसे हैं आप सब दोस्तों? आज के वीडियो में मैं आपको ज़्यादा ताम झाम करवाने बिल्कुल नहीं वाली हूं, क्योंकि आज के वीडियो में जो चीज़ हम यूज़ करने वाले हैं वो हमारे घरों में, हमारे किचन में या फिर not kitchen में, हमारे घरों में हमेशा अवेलेबल होती है। हमारी दादी, मम्मी, नानी सब लोग इसका यूज़ करते हैं। गाइस, वो है मुल्तानी मिट्टी, है ना। मुल्तानी मिट्टी से हम अपने रंग को कैसे साफ करेंगे वो आपको मैं आज बताऊंगी। हाँ, आपने बहुत सारे मेरे वीडियोस भी देखे होंगे, यूट्यूब भरा पड़ा है मुल्तानी मिट्टी कैसे यूज़ करने के बारे में, लेकिन आज मैं मुल्तानी मिट्टी को यूज़ करने का एक बहुत ही डिफरेंट सा तरीका आपको बताऊंगी। हम करने वाले हैं मुल्तानी मिट्टी से एक ऐसा फेशियल जो आपकी स्किन को ब्राइट बनाएगा वन यूज़ से ही। सिर्फ एक बार आपने इस फेशियल को, मुल्तानी मिट्टी फेशियल को करना है घर पे, एंड उसके बाद आपकी स्किन एकदम से ग्लो करेगी, स्किन बहुत ही बढ़िया बन जाएगी। देखिए, जब भी हम समर आते हैं, जब भी ये चिपचिपाहट वाला मौसम स्टार्ट हो जाता है, तब हमारी स्किन पे बहुत ही स्वेटिंग की बड़ी प्रॉब्लम आती है हमें, है ना। और स्किन पे बड़ी लाल सी स्किन हो जाती है, सनरेज की वजह से स्किन बहुत ही इरिटेट हो जाती है, लाल दाने आ जाते हैं, या स्किन पे बहुत ज़्यादा भर भर के टैन जमा हो जाता है। तो इस रेमेडी से, I mean मेरे इस फेशियल से आप अपने स्किन के टैन को रिमूव करेंगे, स्किन को ब्राइट बनाएंगे। एंड वन थिंग मोर, जो इसका एक कहते हैं ना एक्स्ट्रा हमें जो चीज़ इस पैक से या इस रेमेडी से मिल रही है वो ये है कि ये एंटी एजिंग पैक भी बन जाता है, क्योंकि इससे आपकी स्किन की जितनी भी झुर्रियाँ हैं, रिंकल्स हैं, फाइन लाइन्स हैं, वो भी खत्म होती हैं। गाइज, ये मुल्तानी मिट्टी फेशियल आपने I don't think so अभी तक कहीं भी सुना या देखा या करा होगा। तो चलिए आज हम इसको करते भी हैं और इसके सारे सारे बेनिफिट लेते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, let's get started.
तो दोस्तों, सबसे पहले आप गाय का दूध ले लीजिए और कॉटन डालकर उससे अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लीजिए, ताकि जो ऑयल है और चिपचिपाहट है वो आपके चेहरे से निकल जाए। अब दोस्तों, हमने एक कटोरा लेना है, उसके अंदर अब हम रेमेडी बनाने वाले हैं। रेमेडी बनाने के लिए दोस्तों सबसे पहले हमें 1 चम्मच मुल्तानी मिट्टी लेनी है और 1/4 चम्मच हम इसमें डालने वाले हैं कॉफ़ी पाउडर, जो स्किन की डस्ट डर्ट को निकालता है। 1 चम्मच हम इसमें डालने वाले हैं राइस फ्लावर, यानी कि चावल का आटा, जो स्किन को टाइट करता है, स्किन को ब्राइट बनाता है। अब इसमें 2 से 4 बूंदे हम ग्लिसरीन की डालेंगे ताकि स्किन सॉफ्ट रहे। अब दोस्तों, भृंगराज के कुछ फूलों को हमने पानी में डाल के रखना है कम से कम 20 मिनट के लिए। जो हमारे पास पानी आएगा, आपने पानी को छान लेना है, वो पानी हमने इसके अंदर डालना है। इस मुल्तानी मिट्टी के अंदर, इस पैक के अंदर वो पानी डालिए और अच्छे से मिक्स करके एक पेस्ट बना लें।
भृंगराज जो होता है दोस्तों, बहुत सारी स्किन की मेडिसिन्स और स्किन के प्रोडक्ट्स के अंदर यूज़ होता है। ये बहुत ही बढ़िया होता है। भृंगराज से स्किन टाइट एंड ब्राइट होती है, तो आपने भृंगराज के पानी का इस्तेमाल करना है। अब दोस्तों आपने अच्छे से मिक्स करके इस पेस्ट को अपने चेहरे पर 20 मिनट तक अप्लाई करके रखना है। 20 मिनट के बाद चेहरे को धो लीजिए, आपकी skin tight, bright and young हो जाएगी। स्किन पे आपको बहुत अच्छा निखार नज़र आएगा, स्किन का सारा टैन और गंदगी निकल जाएगी। एक बार के रिजल्ट से आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। एंड गाइज, हफ्ते में 2 से 3 बार इसका यूज़ करना है अगर आप अपने चेहरे को दूध की तरह गोरा बनाना चाहते हैं।
So guys, I hope video पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेयर, कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलना है। और मिलूंगी अब नए फेशियल के साथ जो बहुत ही ज़बरदस्त हो एंड न्यू हो आप लोगों के लिए। तो मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसा लगा है। तो मिलती हूँ नए वीडियो में guys. Bye bye, take care, love you all.